दोस्तों, ज्ञान गंगा चैनल में आपका स्वागत है। दुनिया के लोग नहीं समझते कि शंकर पर जल चढ़ाने का क्या लाभ है। शिव महापुराण कहती है, अगर एक दिन शिव महापुराण कहती है कि रविवार को लोटा भरकर जल शिव जी को समर्पित करा जाता है तो घर में तेज लक्ष्मी प्राप्त होती है। सोमवार को अगर भगवान शंकर को जल चढ़ाया जाता है तो हमारे घर में शांति मिलती है। मंगलवार को अगर शिव जी के मंदिर में जाकर अगर एक लोटा जल चढ़ाया जाता है तो हमारे कार्य में सफलता मिलती है। बुधवार के दिन शंकर पे अगर एक लोटा जल चढ़ाया जाता है तो जिस लड़की या लड़के का विवाह नहीं हो रहा, जिन बच्चों का विवाह नहीं हो रहा, उन बच्चों के भी विवाह हो जाते हैं। महाराज गुरु गुरुवार के दिन अगर शिव जी पर जल चढ़ाया जाए तो घर में विद्वत्ता का अनुभव होता है। महाराज बच्चे पढ़ने में प्रखर होते हैं। शुक्रवार के दिन अगर शंकर पर जल चढ़ाया जाए तो नारी का अखंड सौभाग्य होता है। महाराज अगर शनिवार के दिन शिव की आराधना की जाए, शनिवार को शिव पर जी, जी पर जल चढ़ाया जाए तो जिंदगी में व्यक्ति की कभी अकाल मृत्यु नहीं होती। दोस्तों अभी हमने आपको बताया प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताया गया अचूक और सटीक उपाय। ओम नमः शिवाय।